नमस्कार स्वागत है आपका हमारे चैनल निक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल में और मैं हूँ आपके साथ आर्दी रोजाना की तरह एक बार फिर से हादिर अपना स्पिशल प्रोग्राम आज का राशी फॉल लेकर जोहां हम आपको बताते हैं आज का दिन आपका किस प्रकार से गुजरने वाला है चले शुरुवात करते हैं और बात करते हैं राशियों के बारे में पर उससे पहले हम आपको ये बता दें कि राशी फॉल का हमारे जीवन में बड़ा ही महत होता है राशी के अनुसार वेक्ति के स्वभाव और भविश्ते से जुड़ी कई जानकारी के बारे में पता किया जा सकता है ग्रह गोचर और नक्षत्र की चाल के अधार पर ही राशी फल का निर्माण किया जाता है आज 24 अक्टूबर वीरवार का शुब दिन है और आज भगवान विश्न्यों की किर्पास से कुछ राशियों को धललाब हो रहा है तो कुछ राशियों को जीवन में सफलता मिल रही है आज का दिन आपके लिए कैसा रहेगा आज का दिन आपके जीवन में क्या क्या परिवर्तन ला सकता है आपके इन सभी सवालों का जवाब आपको आज के इस राशिफल में मिलने वाला है तो शली इस चुरुवात करते हैं और सबसे पहले बात कर लेते हैं मेश राशियों के बारे में आज मेश राशि के लिए दिन अनुकूल रहने वाला है धन प्राप्ती के योग बने हुए हैं आपको धनला भाज हो सकता है किसी बाहरी यात्रा पर भी जाना पड़ सकता है जिससे आपको अपने जीवन में सफलता मिल सकती है अब बात कर लेते हैं ब्रिशब राशी के बारे में तो आपको बता दें आर्थिक पक्ष मजबूत हो रहा है अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो जरूर करें प्रॉपर्टी के शेत्र में निवेश करना आपके लिए काफी जादा फायदे मन रहने वाला है तो वहीं आपके द्वारा किया गया प्रयास काफी जादा लाबकारी रहने वाला है आने वाले समय में चलिए अब बात करते हैं मिथुन राशी के बारे में तो आपको बता दे आज आपके या आएके साधन बनते हुई नजर आ रहे हैं आपके द्वारा की आगया प्यास सफल हो जाएगा परिवार में किसी मंगल काम कायूजन हो सकता है आप आज का दिन आपके लिए काफी खास रहेगा और कई बदलाव आपको देखनी को मिलेंगे तो वहीं आपको कई कामों में आज सफलता भी मिल रही है अब बात कर लेते हैं करकराशी के बारे में तो आपको बता दे आर्थिक द्रिष्टी से ये समय आपके लिए उन्नती भरा रहने वाला है विविसाइक द्रिष्टी से थोड़ा सा तनाव पून और भागदोर की स्थितियां भी हो सकती है भागदोर और तनाव पूंट सित्यों से भी आपको अच्छा खासा लाभ देखने को मिल सकता है तो वहीं आज करक राशी वालों का भाग्या उनका साथ देते हुए नजर आ रहा है सिंगर राशी की बात करेंगे अब तो बता दे आपको भौतिक सुक्त साधनों की प्राप्ति हो रही है आध्यात्मिक विकास के स्थित्य अच्छी होती हुए नजर आ रही है धर्म कर में रूची बढ़ने वाली है कामकास के शेत्रों में अच्छी सफलता मिल सकती है धन अचल संपति के द्रिष्टी से उन्नती होने वाली है अब बात करते हैं कन्या राशी के बारे में तो आपको बता दे सगे संबंदियों से संबंद बहतर होते हुए नजर आ रहे है बड़ो का सही योग मिल रहा है धन संग्रह करने में आप सफल हो जाएंगे इस समय में आपकी आर्थिक स्थिति भी मजबूत हो रही है अगर किसी तरह का कोई विवाद है तो वो भी सामानने होता हुआ नजर आ रहे है अब बात कर लेते हैं तुला राशी के बारे में तो बता दें आज आपके लिए पारिवारिक स्थितिया अनुप कूल रहने वाली है घर परिवार में आपको सम्मान की दिष्टी से देखा जाएगा आपसे घर परिवार के विकास के लिए सहीयोग की मदद भी की जा सकती है इसलिए आपको घर परिवार में सहीयोग करने की आवश्यक्ता है घर परिवार के सदस्यों के साथ तालमेल अच्छा बन सकता है आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे अब व्रिश्चिक राशी के बारे में तो आपको बता दे घर परिवार के सयोग से आपका विकास हो सकता है आपके विकास के साथ साथ घर गिरस्ती से भी विकास हो सकता है भागे आपका अच्छा साथ दे रहा है घर परिवार के संगठन से आप अपने आपको बहुत जादा गौरव में महसूस करने वाले हैं अब बात कर लेते हैं धनूराशी के बारे में तो आपको बता दें आर्थिक लाब के लिए निवेश करने का अगर प्लान कर रहे हैं तो जरूर करें आपको लाब होने ही वाला है आर्थिक स्थिती अच संपत्य प्राप्ति के लिहास से दिन उन् lookoutी भरा रहने वाला है अब बात करेंगे मकर राशी के पारे में तो आपको बता दे पारिवारिक सामान टे शुब रहने वाली में आप से सामन जश City से इस दी प्रती अच्छा हो सकता है किसी भी काम को ले कर एक दूसरे के सही योग की भावना उत्वन हो सकती है एक दूसरे के साथ मिलकर किसी भी काम को सफल बनाने की योजना सफल हो जाएगी अब बात करते हैं कुम्भराशी के बारे में तो आपको बता दे घर परिवार में मधुर संबंध होने से हर तरफ के कामों में आपको काम्याबी मिल सकती है घर में सुक शांती समरिधी की प्राप्ती हो सकती है घर मंदिर जैसा प्रतीत होते हुए दिख रहे शकुषल एक बत्य जीवन में खुशी बरकरार रहे चलिए अब अबंत में बात कर लेते हैं मीन राशी के बारे में तो आपको बता दे आज का दिन आपके लिए उत्सा भरा रहने वाला है जुस भी काम को आप करेंगे उसमें आपको सफलता जरूर मिलेगी अब विप्रीत परिस्तिति में भी अपने आपको बहतर महसूस करने वाले हैं तो ये था आज का राशी पर